Welcome to my channel Shikha's kitchen channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, शरीर में यदि कहीं भी किसी भी हिस्से में चर्बी वाली गांठ हो गई है तो उसे हम किस तरह से अलग करें, बस यही इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। शरीर में जो चर्बी वाली गठान होती है दोस्तों, जिसे लिपोमा भी कहा जाता है, हमारे शरीर के किसी भी अंग में हो जाती है। तो इसे दूर करने के लिए सबसे पहले आपको लेना है एलोवेरा। जी हाँ दोस्तों, आप देख रहे हैं मैंने अपने घर पर केवल एक छोटी सी पत्ती एलोवेरा की लगाई थी, जो आज बढ़ते बढ़ते इतनी ज़्यादा फैल गई है। एलोवेरा गुणों का भंडार है दोस्तों, चाहे हमारे स्किन के लिए हो, चाहे हमारे बालों के लिए हो, चाहे हमारे अच्छे स्वास्थ्य के लिए हो। तो चलिए हम बात करते हैं दोस्तों कि एलोवेरा किस तरह से हमारे शरीर की गठान को तेजी से गला देगा, बिल्कुल बर्फ के जैसे पिघला देगा। क्योंकि ये जो चर्बी वाली गठान होती है दोस्तों, हमारे शरीर में कहीं भी हो जाती है। शायद बहुत से लोगों को हो, ये नॉर्मल रहता है। वैसे तो हम लोग गठान सुनकर थोड़े से डर से जाते हैं कि अरे गठान है। वैसे गठान का टेस्ट आपको ज़रूर करा लेना चाहिए डॉक्टर से, परंतु फिर भी अगर गठान साधारण सी है, इधर उधर हिलती डुलती है दबाने से, तो आप एक बार इस घरेलू उपाय को भी ट्राई कर सकते हैं। बाकी डॉक्टर का भी परामर्श ज़रूर लें। तो दोस्तों सबसे पहले इस इस रेमेडी में आपको लेना है एलोवेरा फ्रेश पत्ती का निकला हुआ जो जेल होता है दोस्तों, बेस्ट होता है। बाजार वाले जो एलोवेरा जेल होते हैं ना दोस्तों, कुछ ना कुछ तो उसमें प्रिजर्वेटिव होता है, कुछ ना कुछ तो केमिकल होता है, तभी तो लंबे समय तक के हम इसे स्टोर कर सकते हैं, रख सकते हैं घर पर। फ्रेश जेल की बात ही अलग होती है। भरपूर मात्रा में विटामिन बी होता है, विटामिन बी ट्वेल्व होता है, विटामिन सी, विटामिन ई होता है एलोवेरा में। बहुत सारे एमिनो एसिड होते हैं, मिनरल होते हैं दोस्तों, जो कि हमारे स्किन को हेल्दी रखते हैं। बहुत से चर्म रोग, दांत, खाज, खुजली, एक्जिमा को जड़ से समाप्त करने का काम करता है एलोवेरा। बालों में लगा लें एलोवेरा जेल, बालों का झड़ना रुकेगा, बाल लंबे होंगे, बाल काले और घने मजबूत होंगे दोस्तों। सफ़ेद बालों की समस्या को भी दूर करता है एलोवेरा जेल। प्रकृति का एक वरदान है दोस्तों, जो कि ज़्यादातर सभी स्किन वालों को सूट कर जाता है। सभी एज ग्रुप वाले एलोवेरा जेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। फ्रेश लीफ के जेल की बात ही अलग है। तो यहाँ पूरी एक पत्ती का मैंने जेल निकाल लिया है दोस्तों। आप चाहें तो जेल को निकाल कर ग्राइंड करके भी आप इसे रख सकते हैं, ताकि आपको बार-बार जेल को लगाने करने में परेशानी ना हो। ये देखिए, एक पत्ती का जेल इतना निकाला है, जो छोटे मोटे हरे टुकड़े दिख रहे हैं उसे मैं भी अलग कर दूंगी। इसके बाद आप चाहें तो इसे ग्राइंडिंग जार में डालकर बढ़िया अच्छा पीस लें। दोस्तों ये जो चर्बी वाली गठ-, गठान होती है ना, जिसे लिपोमा कहा जाता है, तो आसानी से बिल्कुल पिघल जाएगी। आप देखेंगे हंड्रेड परसेंट वर्क करने वाला ये नुस्खा है दोस्तों।
और कई लोग आपने देखा होगा कि शरीर के ऐसे हिस्से में गठान हो जाती है, थोड़ा सा डर जाते हैं, हम लोग डिप्रेस हो जाते हैं थोड़ा सा गठान को देखकर। एक दो बार घरेलू उपाय को ज़रूर ट्राई करके देखना चाहिए दोस्तों, क्योंकि इससे चर्बी वाली जो गठान होती है वह तेज़ी से बर्फ़ के जैसे पिघलने लग जाती है। और इसे कम से कम आप दस दिन तो ज़रूर इस्तेमाल करें दोस्तों इस रेमेडी को। आप चाहें तो एलोवेरा को पीस कर फ्रीज में रख लें ताकि पाँच छः दिन आपको पीसना ना पड़े, बार बार आपको ये काम आपका बढ़े ना। और ऐसे ही किसी एयर टाइट कंटेनर में डालकर आप फ्रीज में रखें, नहीं तो ख़राब हो जाएगा। फ्रेश पत्ती का जेल है, रोज़ लगाना है दोस्तों। कोशिश करें आप इस पेस्ट को रात के समय लगाएं ताकि रात भर ये आपकी गठान वाली जगह पर लगा रहे। चटनी वाला जो जार होता है ना जो दोस्तों, छोटा जार, उसमें डालें ताकि पीसने में आसानी हो। एलोवेरा जेल को ग्राइंड करते समय आप बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल ना करें, ये अपने आप में बहुत जूसी होता है, लिक्विड होता है, वाटर डालने की ज़रूरत नहीं है। तो बढ़िया अच्छा स्मूथ पेस्ट सा बना लिया है, आप देख सकते हैं एलोवेरा जेल का। फ्रेश जेल तो गुणों का भंडार है दोस्तों, प्रकृति का एक वरदान है ऐसा कहा जाता है एलोवेरा। हमारे तो दांत खाज खुजली चेहरे पर लगा लें, मुहासे के दाग, पिंपल्स, एक्ने के निशान बिल्कुल ही दूर हो जाएंगे, चेहरा बिल्कुल चमकदार हो जाएगा, स्किन में बहुत अच्छा ग्लो आता है। बहुत से लोग तो एलोवेरा का सेवन भी करते हैं दोस्तों, राजस्थान तरफ तो एलोवेरा की सब्जी भी बनाई जाती है। एलोवेरा भी वैसे दो तरह के आते हैं, जंगली एलोवेरा भी, देसी एलोवेरा। देसी एलोवेरा मीठा होता है खाने में और बिल्कुल भी खुजली नहीं करता है। चलिए अब हम बात करते हैं शरीर की होने वाली ये चर्बी की गठान को गलाने के लिए जो दूसरी चीज़ चाहिए हमें, वह है कैस्टर ऑयल। अरंडी का तेल, कैस्टर ऑयल बहुत ही फायदेमंद है। कैस्टर ऑयल दोस्तों चाहे हमारे स्किन हो, चाहे हमारा बाल हो, चाहे हमारे स्वास्थ्य हो, सभी के लिए बहुत फायदेमंद है। चर्म रोग को तेजी से खत्म करता है कैस्टर ऑयल। तो आपको यहाँ एक चम्मच अरंडी का तेल लेना है दोस्तों, आप चाहें तो थोड़ा सा ज़्यादा भी मिलाकर रख सकते हैं इसमें, और पर फ्रीज में रखें दोस्तों, नहीं तो ख़राब हो जाएगा। तो कैस्टर ऑयल क्या करता है, चर्बी की गठान को तेज़ी से हटाने का काम करता है। अगर आप कैस्टर ऑयल को बालों में लगाएंगे ना तो अब देखेंगे बालों का झड़ना बंद होगा। कभी भी कैस्टर ऑयल को बालों में डायरेक्ट नहीं लगाया जाता है दोस्तों, हमेशा किसी भी तेल के साथ मिक्स करके लगाया जाता है। आप चाहें तो नारियल के तेल में कैस्टर ऑयल को मिक्स करें, फिर बालों पर लगाएं। आप स्किन पर लगाएं, स्किन में कोई दाग धब्बे हैं बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। इतना ज़्यादा फायदेमंद है, गुणों का भंडार है दोस्तों। और ख़ासकर आप ये जो गठान जो हो जाती है ना, हमें चर्बी वाली गठान हो जाती है, लिपोमा गार्ड जिसे कहा जाता है, उसे तो बहुत तेज़ी से कम करता है कैस्टर ऑयल। एलोवेरा नहीं है तो आप सिर्फ ये भी लगा के देखें कभी, आप यकीन मानिए दोस्तों इतना ज़्यादा फायदेमंद है। तीसरी और आखिरी चीज़ जो कि इस रेमेडी में हमें इस्तेमाल करना है वह है टर्मरिक, हल्दी। हल्दी एंटीसेप्टिक होती है, घाव को जल्दी भरती है, हमारे चर्म रोग को तेज़ी से ठीक करने का काम करती है हल्दी। और ये जो गांठ होती है ना दोस्तों, चर्बी वाली जो गांठ होती है, इसकी चर्बी को तेज़ी से ख़त्म करती है, उस गांठ को सिकोड़ देती है और तेज़ी से गांठ को गलाने का काम करती है हल्दी। बहुत पुराने समय से घाव को भरने के लिए और चोट के निशान, चाहे मोच का निशान हो, उन्हें ठीक करने के लिए हल्दी के पेस्ट का इस्तेमाल किया आता जा रहा है। तो मैंने सारे एलोवेरा जेल में हल्दी को नहीं मिलाया है, आप देख सकते हैं, क्योंकि हल्दी मिलाकर आप सारे जेल को ना रखें, बाकी को आप फ्रीज में रखें। जितना जेल अभी आपको अपनी गठान पर लगाना है, चर्बी वाली गठान पर, उतने में ही हल्दी मिलाएं। पूरा आधा चम्मच के करीब मैंने यहाँ पर हल्दी मिलाई है। और अब इस पेस्ट को अच्छा गाढ़ा गाढ़ा रखें। इस पेस्ट को आपको अपनी चर्बी वाली जो गठान है उस जगह पर लगाना है। दोस्तों आप चाहें तो रात भर इसे लगा कर रखें। आप सोचेंगे अरे रात को तो हमारे कपड़े गंदे होंगे, बिस्तर गंदा हो जाएगा और ये मिट जाएगा, हट जाएगा जगह से। बिल्कुल नहीं, आप चाहें तो उस जगह पर हल्की सी पट्टी बांध लें, किसी भी पुराने कपड़े की पट्टी बांध लें, पर लगा कर जरूर रखें ज़्यादा देर। तो अभी तो मैं आपको गठान तो नहीं है, ऐसे ही प्रैक्टिकल करके दिखा रही हूँ कि आप अपनी गठान पर कैसे लगाएंगे। ये देखिए, लगाने के बाद हल्का हल्का सा मसाज ज़रूर करें ताकि एलोवेरा, कैस्टर ऑयल और जो हमने टर्मरिक डाला है, ये सारे के पोषक तत्व आपकी गठान के अंदर, जिसमें जिस गठान के अंदर पूरी चर्बी जम चुकी है, मोटी सी जो गठान हो चुकी है, उसके अंदर तक के जा सके और आपको इसका बेस्ट रिजल्ट मिल सके। ये देखिए, तो इस तरह से लगाने के बाद अब आपको क्या करना है दोस्तों, इसे लगा लें आप, और कोई डर वाली चीज़ नहीं दोस्तों। एलोवेरा, हल्दी, कैस्टर ऑयल तीनों ही हमारे स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है, तो बेफिक्र होकर आप इसे ट्राई कर सकते हैं। किसी भी वेजिटेबल पॉलीथीन से या क्लिंग रैक हो आपके पास जो खाना पैक करने का आता है, आप चाहें तो उससे लपेट लें, नहीं तो सेलो टेप से आप कोई पट्टी बांध लें, सेलो टेप लगाकर पट्टी बांध लें, ताकि रात भर ये पेस्ट लगा रहे। हंड्रेड परसेंट वर्क करने वाला नुस्खा है। वीडियो यदि अच्छा लग रहा है दोस्तों तो वीडियो को लाइक करें, शिखा किचन चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।